Hello student, Jeet IAS channel में आप लोगों का स्वागत है। देखिए आज जो हमारा टॉपिक होगा अकबर की मनसबदारी व्यवस्था। और देखिए जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम किसी भी एग्जाम की बात करें, जैसे SSC का है, रेलवे का है, other exam one day exam है, तो वहाँ भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और बेसिकली सिविल सर्विस की अगर हम बात करें, आईएएस और PCS, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और मेंस में भी ये क्वेश्चन यहाँ से बहुत पूछे जाते हैं। तो मैं पूरा प्रयास करूंगा कि अभी तक जितने क्वेश्चन की पूछे गए हैं वो सारे मैं इस लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करूं। तो देखिए मेरे जितने भी क्लास होती हैं बेसिकली उस टॉपिक से संबंधित जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं मैं उसका एक पेपर भी बनाता हूं। अगर आप पेपर देने के इच्छुक हों तो Jeet IAS के टेलीग्राम पे आप देख सकते हैं। लेकिन उस पेपर को आप तभी सोल्व कर पाएंगे यदि आप पूरी वीडियो को देखेंगे। तो आप पूरी वीडियो को देखिए। अगर ये टॉपिक आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। तो अब शुरू करते हैं अकबर की मनसबदारी व्यवस्था। देखिए जो मनसबदारी व्यवस्था है, इस कॉन्सेप्ट को मध्यकालीन इतिहास में यानी मिडवल हिस्ट्री में अकबर लेकर आया था। अकबर के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा मैं यहाँ पर। देखिए अकबर का उद्देश्य महान बनना था। तो अकबर ने कई काम ऐसे किए जिसने अकबर को महान बना दिया। उसमें अकबर के प्रशासन को भी लिया जा सकता है। तो जो मनसबदारी व्यवस्था है ये अकबर के प्रशासन का ही एक हिस्सा है। देखिए वैसे तो एक प्रशासनिक व्यवस्था है, जबकि इसका जो मूल उद्देश्य था एक अच्छी सेना का गठन था। अच्छी सेना का गठन गठन। देखिए अकबर के पास एक अच्छी सेना होगी तभी वो अखिल भारत का निर्माण करेगा। यानी अकबर की महानता का जो सबसे बड़े श्रेय जाता है वो ये है कि कल तक भारत डिसेंट्रलाइज था यानी विकेंद्रीकृत था, लेकिन अकबर ने एक अच्छी सेना के माध्यम से भारत को एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया। तो देखिए अच्छी सेना का गठन किया। तो इस उद्देश्य से अकबर ने सबसे पहले 1573 में दाग प्रथा चलाई थी। दाग प्रथा, देखिए दाग प्रथा की अगर हम भारतीय इतिहास में शुरुआत करते हैं तो इसका श्रेय अलाउद्दीन खिलजी को जाता है, जिसने घोड़ों को दागने की प्रथा चलाई थी। तो अकबर ने भी इसकी शुरुआत की और इसको शुरुआत करने का उद्देश्य ये था कि जिससे सैनिक घोड़ों को न बदल सकें। और 1575 में अकबर ने मनसबदारी प्रथा की शुरुआत कर दी। मनसबदारी प्रथा की शुरुआत की। तो हम देखेंगे कि जो मनसब है ये क्या है। मनसब, देखिए जो मनसब जो शब्द है ये फारसी भाषा का शब्द है, फारसी भाषा का शब्द है। तो देखिए इस मनसबदारी प्रथा के जो कॉन्सेप्ट को सबसे पहले लेकर आया था, जनरली ये जो वर्ड है ये बुक्स में नहीं मिलता है, चूंकि मेरा आईएएस में ऑप्शनल सब्जेक्ट रहा इसलिए मैं आपको डिस्कस कर देता हूं। तो ये अब्बा सईद की देन है, अब्बा सईद। और ये जो अब्बा सईद हैं ये मध्य एशिया के हैं।
अब देखिए ये जो मनसबदारी प्रथा है ये अंकीय अंकीय यानी नंबर पर चलती थी, ये अंकर अंकीय व्यवस्था पर आधारित थी और इस प्रथा पर जो सबसे पहले सेना का गठन किया था ये मंगोल शासक चंगेज खां ने किया था। यानी मंगोलों की जो सेना थी वो अंकीय व्यवस्था पर लागू थी और इसको हम डेसिमल सिस्टम या दशमलव प्रणाली भी कहते हैं। प्रणाली देखिए इसका एक और मैं स्पष्ट एग्जाम्पल आपको देने का प्रयास करूंगा। यहां पर एक नाम आता है, जो खिलजी डायनेस्टी थी उसका जो संस्थापक था जलालुद्दीन खिलजी, तो उसके समय अब्दुल्ला खां के नेतृत्व में मंगोल आक्रमण भारत में हुआ था। उसने अब्दुल्ला खां से एक समझौता किया और उसकी सेना को अपनी सेना में भर्ती कर लिया। तो जो दशमलव प्रणाली मंगोलों की थी, तो दिल्ली सल्तनत की जो सैन्य प्रणाली वो भी दशमलव प्रणाली पर आधारित हुई। तो यहां पर भी क्या है, दशमलव प्रणाली लागू हो गई है। तो देखिए दशमलव प्रणाली को और मैं क्लियर कर देना चाहूंगा। जो दशमलव प्रणाली डेसिमल सिस्टम है, इसकी जो शुरुआत सबसे पहले हमें देखने को मिलती है वो हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में देखने को मिलती है। चूंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो बाट थे वो सोलह के गुणक में थे। तो देखिए अब इस मनसब के मीनिंग को लेकर चलेंगे। देखिए मनसब का जो साधारण सा अर्थ निकलता है ये है पद। पद से तात्पर्य ये किसी अधिकारी के पद की स्थिति को बताता है, किसी अधिकारी के पद की स्थिति को बताता है, अर्थात उसकी पोस्ट को बताता है और पोस्ट या यहाँ पर उसके रैंक को भी कहा जा सकता है। देखिए मनसब क्या है, मनसब का शाब्दिक अर्थ पद होता है, अर्थात ये किसी अधिकारी के पद की स्थिति को दर्शाता है, अर्थात वो किस पद यानी किस पोस्ट पर बैठा है। और जैसे वर्तमान में भी होता है, जैसे जिसका पद होता है वैसा ही उसका रैंक होता है। तो देखिए मनसब का अर्थ पद होता है और इस पद पर जो व्यक्ति बैठेगा उसे हम मनसबदार कहते हैं, मनसबदार कहते हैं। अर्थात उसकी पोस्ट बड़ी है तो उसका रैंक भी बड़ा होगा, और जब रैंक बड़ा होगा अर्थात जैसा उसका रैंक है तो वैसा ही उसका वेतन होता था। आज भी जनरली ऐसा ही होता है, जिसकी पोस्ट बड़ी होती है। मान लीजिए कलेक्टर की बात करें, कलेक्टर एक आईएएस की पोस्ट होती है और उसका जो रैंक होता है वो क्लास वन का होता है, तो उसका वेतन ज्यादा होगा। अगर हम एक डिप्टी कलेक्टर की बात करते हैं तो उसका क्लास टू रैंक होता है तो उसका वेतन कम होगा। तो जैसा वर्तमान में होता है ऐसा ही पहले होता था। लेकिन यहाँ ये ध्यान रखना है, इसे जो वेतन है ये कैश में नहीं दिया जाता था। जो मनसबदार को वेतन दिया जाएगा वो नकद नहीं दिया जाएगा, बल्कि एक भूखंड के रूप में दिया जाएगा, भूखंड के रूप में दिया जाएगा, और इस भूखंड को हम जागीर कहते थे। सपोज करो किसी अधिकारी का जो वेतन है वो वन थाउजेंड रुपीज है, तो उसे सरकार एक इतना बड़ा भूखंड दे देगी जिससे गवर्नमेंट को यानी सरकार को वन थाउजेंड राजस्व मिलता था। तो अब वो वन थाउजेंड राजस्व वाला जो एरिया है वो उस मनसबदार को दे दिया जाएगा कि यहां से जो राजस्व वसूल हो आएगा वो ही तुम्हारा वेतन होगा। तो इस भूखंड को हम जागीर भी कहते थे। चूंकि इस जागीर से वो अधिकारी अपना वेतन कलेक्ट करता था तो इसलिए इसे हम जागीर, जागीरदार भी कहते हैं। तो ध्यान रखना है यहां पर कि ये जो जागीरदार है यही क्या है, मनसबदार है। लेकिन ध्यान रखना है हर मनसबदार को जो वेतन जागीर के रूप में दिया जाएगा तो हर मनसबदार जागीरदार होगा, लेकिन हर जागीरदार जो है वो मनसबदार नहीं होगा। चूंकि जागीर जो दी जाती थी राज्य के द्वारा वो कई रूप में दी जाती थी। इन मनसबदारों को जो जागीर दी जाती है इसे हम तनख्वाह जागीर कहते हैं, जबकि जागीर और रूप में भी दी जा सकती है, जैसे इनाम के रूप में राज्य के द्वारा दी जा सकती है, उपहार के रूप में दी जा सकती है, किसी विद्वान या शैक्षणिक उद्देश्य से दी जा सकती है। तो जो उन उद्देश्यों से दी जाएगी उसे हम मनसबदार नहीं कहेंगे। लेकिन इस जागीरदार को मनसबदार इसलिए कहेंगे क्योंकि इस मनसबदार को वेतन जागीर के रूप में दिया गया था। तो देखिए ये मनसब का मैंने आपको इसका मीनिंग बताया। अब हम लेकर चलेंगे कि ये मनसबदारी जो व्यवस्था है इसका सिस्टम क्या था, अर्थात प्रणाली क्या थी। तो देखिए जैसे मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूं कि जो मनसबदारी प्रथा है, मनसबदारी जो प्रथा है ये एक प्रशासनिक व्यवस्था है, प्रशासनिक व्यवस्था है, व्यवस्था। क्योंकि अकबर का जो प्रशासन है उस प्रशासन में अकबर की मनसबदारी व्यवस्था को भी ले, लेते हैं हम। तो प्रशासनिक व्यवस्था में कई तरीके के प्रशासन आ जाते हैं, जैसे सैन्य प्रशासन हो सकता है, सैन्य प्रशासन प्रशासन हो सकता है, ऐसे ही राजस्व प्रशासन हो सकता है, राजस्व प्रशासन। देखिए ये एक प्रशासनिक व्यवस्था है और प्रशासनिक जो वर्ड होता है अपने आप में बहुत ही वाइड, बहुत ही बड़ा है। प्रशासन कई तरीके के हो सकते हैं क्योंकि हर क्षेत्र में प्रशासन होता है, लेकिन इस प्रशासनिक व्यवस्था का जो मुख्य उद्देश्य है ये एक सैन्य प्रशासन है। सैन्य प्रशासन यानी इसका जो उद्देश्य है एक अच्छी सेना का गठन करना है, पहली विशेषता, यानी एक प्रशासनिक व्यवस्था है। और ये जो मनसबदार होते हैं, मनसबदार, मनसबदार ये बादशाह के ब्यूरोक्रेट, ब्यूरोक्रेट यानी नौकरशाह की तरह काम करते थे। नौकरशाह, देखिए नौकरशाह यानी ब्यूरोक्रेट आज भी होते हैं। तो ये भी क्या है, एक नौकरशाही व्यवस्था है। नौकरशाही व्यवस्था के यहां पर विशेषता पे हम चर्चा करेंगे। जैसे इनका जो पद होता था ये हेरिडिटी यानी वंशानुगत, वंशानुगत नहीं था, पहली विशेषता। दूसरा, इनका प्रमोशन और डिमोशन यानी पदोन्नति और अवनति ये भी होती थी।
ट्रांसफर यानी स्थानांतरण भी होता था, स्थानांतरण भी होता था। और इसकी जो महत्वपूर्ण विशेषता है, जितने भी मनसब दिए जाते थे ये सब मनसब बादशाह के द्वारा दिए जाते थे। तो देखिए यहां पर मैंने दो बातों की यहां पर आपके साथ चर्चा की है। यहां से जो क्वेश्चन बनते हैं, चूंकि वो फैक्चुअल बहुत कम बनते हैं, तो यहां से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनने की संभावना ज्यादा होती है। तो किस तरीके के कॉन्सेप्ट आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, तो इन बातों पे बहुत ध्यान देना है आपको। तो देखिए, एक प्रशासनिक व्यवस्था है और ये बादशाह के नौकरशाह की तरह काम करते थे, तो ये मनसबदारी प्रथा थी। लेकिन अब ये जो मनसब है, कालांतर में बादशाह ने क्या किया, 1593 और 94 में इस मनसब का जो अर्थ था इसको दो भागों में बांटा है। अब हम उस पर चर्चा करेंगे। तो देखिए, कालांतर में अकबर ने इस मनसबदारी व्यवस्था में कुछ बदलाव किया। तो 1593 या 94 में देखने को मिलता है। तो इस मनसब को दो भागों में बांटा, एक का अर्थ होता है जात और एक सवार। देखिए, जात का मतलब होता है पद, यानी वो जो मनसबदार है उसका पद क्या होगा, अर्थात उसकी कौन सी पोस्ट होगी। सवार से तात्पर्य है कि उसके अधीन घुड़सवारों की संख्या, घुड़सवारों की संख्या। यहां एक बात मैं पहले ही आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। देखिए, यानी पद का मतलब होता है वो किस पोस्ट पे बैठेगा और उसके अधीन कितने घुड़सवार होंगे। चूंकि ये एक प्रशासनिक व्यवस्था है और प्रशासनिक व्यवस्था में सैन्य प्रशासन भी आता है और असैन्य प्रशासन यानी नॉन मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन भी आता है। तो सवार केवल उसी के अधीन रहेंगे जो एक सैन्य अधिकारी है। अर्थात ये जो मनसब होता है ये इस चीज को इंडिकेट कर रहा है यहां पर कि मनसब के साथ जात होना अनिवार्य है, लेकिन सवार होना अनिवार्य नहीं है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक पॉइंट दिया है मैंने, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चनों में पूछा जाता है ये। तो देखिए, मनसबदार वो होगा उसके पास जात होना कंपलसरी है, लेकिन सवार होना कंपलसरी नहीं है। सवार केवल उसी के पास होगा जो एक सैन्य अधिकारी है। तो देखिए, यहां पर जो मनसबदार है वही अपने घुड़सवारों की नियुक्ति करता था और उनका जो वेतन होता था वो जात के आधार पर मिलता था। तो हमेशा ध्यान रखना है, ये जो सवार हैं ये कभी भी जात से अधिक नहीं हो सकते, क्योंकि उस मनसबदार का जो वेतन है वो जात के आधार पे है। अगर सवारों की संख्या ज्यादा हो जाएगी तो वो वेतन देने में असमर्थ हो जाएगा। तो ध्यान रखना है, ये जो सवार हैं ये कभी भी जात से अधिक नहीं हो सकते। तो देखिए, यहां पर मनसबदार तीन तरीके के बताए गए हैं। एक ऐसे जिसमें जिनका जो वेतन है, वेतन वेतन ये जात और सवार, जिसमें दोनों बराबर होते थे। यानी एक मनसबदार ऐसा है जिसके पास घुड़सवारों की संख्या जात के अनुसार होगी, ये प्रथम श्रेणी का होगा। जो दूसरी श्रेणी का होगा जिसमें जो घुड़सवार होंगे वो जात से आधे होते थे, आधे। और तीसरी श्रेणी का वो था जिसमें घुड़सवारों की संख्या जात जो होगी उसके आधे से भी कम होंगे, आधे से कम होंगे। तो ये ध्यान रखना है। तो देखिए जो यहां पर मनसब दिए जाते थे, मनसब सामान्यतः 10 से लेकर 10,000 तक के मनसब दिए जाते थे, 10,000 तक के मनसब दिए जाते थे। तो 5,000 तक के जो मनसब होंगे वो एक सामान्य लोगों को दिए जाते थे, और 5,000 से जो अधिक के मनसब थे वो राजघराने के जो लोग थे यानी शहजादे आदि को दिए जाते थे। यह कोई बहुत ही महत्वपूर्ण सैन्य अधिकारी है, जैसे अकबर के समय हम मानसिंह या मिर्जा अजीज कोका की बात कर सकते हैं। लेकिन कालांतर में इसमें कुछ बीच बीच में चेंज किया गया। जैसे हम शाहजहां की बात करें तो शाहजहां ने अपने बड़े पुत्र दारा शिकोह को 50,000 का मनसब दिया और शाह बुलंद इकबाल की उपाधि से सम्मानित भी किया था। तो ये मनसब जो हैं, अकबर ने 66 प्रकार के मनसब बांटे, लेकिन अकबर के दरबार में एक महत्वपूर्ण विद्वान रहता है जिसका नाम अबुल फजल है। तो अबुल फजल ने एक पुस्तक लिखी थी अकबरनामा, और अकबरनामा का जो थर्ड वॉल्यूम है इसे आईने अकबरी कहते हैं, आईने अकबरी, आईने अकबरी कहते हैं। तो आईने अकबरी में 33 प्रकार के मनसब का उल्लेख किया गया है। तो ये अकबर की मनसबदारी व्यवस्था थी, इसके माध्यम से अकबर ने एक अच्छी सेना का गठन किया। तो ये जो मनसबदारी प्रथा है, अकबर ने अपने प्रशासन के तीन अंगों को संगठित किया इसमें। तो अकबर ने जो अपन का जो प्रशासन है, अकबर के प्रशासन के जो तीन अंग थे, जिनमें हम फ्यूडल की बात करते हैं, सामंत, सेना की बात करते हैं और नौकरशाह, नौकरशाह को संगठित करके एक सामान्य व्यवस्था बनाई, सामान्य व्यवस्था बनाई। एक बार फिर समझिए, तो देखिए अकबर का जो प्रशासन था उसमें के तीन अंग थे सामंत। देखिए सामंत का मतलब होता है राजा के अधीन राजा को। तो अकबर के जो समय है सामंत भी हैं। चूंकि अकबर ने राजपूतों को पराजित किया, एक्चुअली में क्या था, जब मैं अकबर की राजपूत नीति कराऊंगा उसमें आएगा भी ये टॉपिक। 1562 में जब अकबर अजमेर जा रहा था तो आमेर का एक शासक था भारमल, बिहारी मल भी कहते हैं, उसने अकबर की अधीनता को स्वीकार किया था और अपने पुत्र भगवान दास और पुत्र मानसिंह को अकबर की सेवा में नियुक्त किया था। चूंकि अकबर के पास अच्छे योद्धा मिल गए तो अकबर नहीं चाहता था कि राज्य के अंदर राज्य हो। चूंकि अकबर का उद्देश्य अखिल भारत का निर्माण करना था, तो अकबर ने अपनी राजपूत नीति में राजपूतों के समक्ष दो प्रस्ताव रखे, मित्रता और युद्ध की नीति। अर्थात तुम मेरी अधीनता स्वीकार करो, मेरे मित्र बनो, अन्यथा मैं युद्ध करूंगा। तो अकबर के जो अधीन राजपूत होते थे वे यहाँ पर क्या हैं, सामंत। तो उन सामंतों को अकबर ने बड़े-बड़े पद दिए। बड़े-बड़े पद से तात्पर्य यह है कि उन्हें मनसबदार बनाया, यानी सामंतों को संगठित करना। इसके साथ-साथ जो सेन-, सेना है उसके लिए भी ये व्यवस्था है, इसके लिए भी है, और जो सैन्य अधिकारी नहीं है उनके लिए भी व्यवस्था है। तो अकबर ने अपने प्रशासन के तीन अंगों को मिलाकर क्या किया, एक मनसबदारी जो व्यवस्था गठित की थी, यानी एक सामान्य सी व्यवस्था बना दी जो सबके लिए एक जैसी लागू थी। तो अकबर की मनसबदारी व्यवस्था में कालांतर में जो अकबर के उत्तराधिकारी हैं उन्होंने भी इसमें थोड़ा बहुत चेंज किया। अगर हम जहांगीर की बात करते हैं, जहांगीर की बात करते हैं तो जहांगीर ने इसमें दो चीज जोड़ी। एक को बोलते हैं दुई अस्पा, दुई अस्पा, और एक को बोलते हैं सह अस्पा। देखिए अकबर के समय क्या था, यक अस्पा। यक अस्पा का मतलब होता है एक सैनिक के अधीन के पास एक घोड़ा होता था। जहांगीर ने क्या किया, दुई अस्पा, यानी एक सैनिक होगा और दो घोड़े होंगे। सह अस्पा का मतलब होता है एक सैनिक और तीन घोड़े। अब हम शाहजहां की बात करें तो शाहजहां ने इस मनसबदारी व्यवस्था में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया, और वो बदलाव ये था कि यहां मनसबदारों को नकद वेतन, नकद वेतन दिया जाने लगा। यानी अभी तक जो वेतन मिलता था वो एक जागीर के रूप में मिलता था, लेकिन यहां पर जो वेतन इसने नकद दिया, और वेतन जो है इन्हें कम से कम चार या अधिकतम आठ माह के बाद वेतन दिया जाता था। तो देखिए जो मनसबदारी व्यवस्था है ये औरंगजेब के समय तक ये सफल रही, लेकिन औरंगजेब के बाद जब अयोग्य शासक आए तो ये मनसबदारी व्यवस्था मुगल साम्राज्य का जो पतन था उसके पतन में सहायक सिद्ध हुई। तो अब इस मनसबदारी व्यवस्था की जो करेक्टरिस्टिक हैं यानी गुण और क्या-क्या इसके दोष रहे, अब हम उन पे चर्चा करेंगे। तो इस मनसबदारी व्यवस्था की जो विशेषताएं हैं, सबसे पहले हम गुणों को लेकर चलेंगे। तो देखिए इसका एक सकारात्मक पहलू यह है कि इस मनसबदारी व्यवस्था के माध्यम से अकबर ने राजपूतों को संतुष्ट किया, संतुष्ट किया, यानी राजपूत राज्यों को अपने अधीन किया और उन्हें अपने दरबार में बड़े-बड़े पद दिए। इसके साथ-साथ जो मनसबदार होता था वो अपने सैनिकों की नियुक्ति स्वयं करता था। सैनिकों की नियुक्ति चूंकि वो स्वयं करता है, करता है तो देखिए सैनिकों की नियुक्ति करने की जो जिम्मेदारी थी बादशाह की वो समाप्त हो गई। इसके साथ-साथ कोई भी राजपूत जिन सैनिकों की नियुक्ति करेगा बेसिकली वो अपने संबंधियों की नियुक्ति करेगा। तो जहां भी वो किसी युद्ध में जाएंगे, चूंकि सब एक दूसरे के संबंधी हैं, तो वो एकजुट होकर युद्ध करेंगे और सफलता प्राप्त करेंगे।
अब ये इसकी विशेषताएं हैं। अब इसके दोष की बात करते हैं, दोष क्या थे। देखिए यहां पर कुछ दोष देखने को मिलते हैं। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि मुगल साम्राज्य के पतन के लिए जिम्मेदार साबित हुई। ऐसा क्यों हुआ? अकबर एक योग्य शासक था और औरंगजेब के समय तक जो शासक हुए वो योग्य थे और योग्य शासक के अभाव में ये जिम्मेदार हुई पतन के लिए। इसके कुछ पुराने उदाहरण मैं आपको दे सकता हूं। जैसे अशोक की बात करें तो अशोक ने एक धम्म की नीति बना अपनाई थी और अशोक, अशोक को उसके धम्म ने महान बना दिया था। लेकिन योग्य शासक के अभाव में जो धम्म की नीति है, कहा जाता है कि मौर्यों के राज्य के पतन के लिए जिम्मेदार हुई, साबित हुई। वो इसलिए हुई, कहा जाता है कि धम्म की नीति के कारण युद्ध होने बंद हो गए, सेना निष्क्रिय हो गई और मौर्य साम्राज्य का पतन हो गया। लेकिन ये वास्तविक कारण नहीं है, वास्तविक कारण तो योग्य शासक का अभाव था, लेकिन कहा जाता है हो सकता है सहायक हो। इसी तरीके से हम इल्तुतमिश की बात करते हैं तो इल्तुतमिश ने चालीसा दल का गठन किया था, जिसके माध्यम से उसने अपने राज्य को अच्छे से संगठित किया, लेकिन योग्य शासक के अभाव में जो चालीसा दल है वो इल्तुतमिश के उत्तराधिकारियों के पतन के लिए जिम्मेदार साबित हुआ। तो यहां भी कहा जा सकता है, यहां इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि औरंगजेब के बाद योग्य शासक नहीं आया, सब अयोग्य थे, तो उनके समय बड़े-बड़े मनसब दिए जाने लगे, बड़े-बड़े मनसब दिए गए। जब बड़े मनसब दिए गए तो उनका वेतन भी अधिक होता था। वेतन अधिक होने के कारण मनसबदारों की आर्थिक स्थिति सुधरने लगी और राज्य की स्थिति खराब होने लगी। इसके साथ-साथ अगर कोई युद्ध होता है, बड़ा युद्ध होता है, तो उसमें कई मनसबदारों की, कई मनसबदारों की सेना एक साथ युद्ध करती थी। चूंकि सभी मनसबदारों ने अपने सैनिकों को अलग-अलग तरीके से ट्रेनिंग दी है, तो जब कई मनसबदारों की सेना लड़ती थी अपने शत्रु के अगेंस्ट, तो उनमें सामंजस्य एडजस्ट होना एक दिक्कत की स्थिति बन जाती थी। इसके साथ साथ ये भी कहा जा सकता है, जैसे मैंने यहां पर बताया, चूंकि मनसबदार अपनी सेना का गठन करता था, तो ऐसी स्थिति में देखिए यदि कोई मनसबदार शासक के विरुद्ध विद्रोह करता था तो उसकी सेना जो होती थी वो अपने मनसबदार का साथ देती थी। तो इसके गुण और दोष पे हमने यहां पर चर्चा की है। तो अब यहां से किस तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, कॉन्सेप्चुअल एक क्वेश्चन मैं आपके सामने यहां एक उदाहरण के रूप में मैं ले देता हूं और उस क्वेश्चन को आप किस किस एंगल से सोचना है। देखिए, जो मल्टी चॉइस क्वेश्चन होते हैं, जहां तक मेरा अपना अनुभव है, तो जो चार विकल्प आप लोगों को दिए जाते हैं, तो ऐसा नहीं होता जैसे सपोज that एक क्वेश्चन दे दिया कि ताजमहल किसने बनवाया था, सबको पता है कि शाहजहां ने बनवाया था। अगर कहा जाए कि भाई लाल किला किसने बनवाया था, तो हम क्या करते हैं, एकदम निशान लगा देते हैं कि शाहजहां ने लाल किला बनवाया, लेकिन इस तरीके से नहीं करना। अगर इस तरीके से करेंगे तो क्वेश्चन गलत हो सकता है, क्योंकि वहां पर लाल किला पूछा है, ये तो नहीं पूछा ना कि दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि शाहजहां का नाम ही ना हो, अकबर का नाम हो, तो अकबर भी इसका आंसर हो सकता है, चूंकि आगरे में भी तो एक लाल किला है। तो हमेशा ध्यान रखिए, जब भी कोई क्वेश्चन आता है उसके चारों विकल्प को पढ़ना है, वो कितना ही इजी क्वेश्चन हो, अन्यथा हमारे से गलतियां हो जाती हैं। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन इसी टॉपिक से संबंधित मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूं। तो देखिए स्क्रीन पे आप एक क्वेश्चन देख सकते हैं और क्वेश्चन ये है कि निम्न में क्या सही है। कई बार क्वेश्चन होता है कि क्या सही नहीं है, तो स्टूडेंट कई बार उस क्वेश्चन को प्रॉपर नहीं पढ़ता। तो ध्यान रखना, क्या सही नहीं है का मतलब होता है कि गलत छांटना होता है, लेकिन उस क्वेश्चन में दिया गया है कि निम्न में क्या सही है। तो विकल्प ए हम देखते हैं कि सवार जात से अधिक हो सकते थे। फिर बी में कह रहा है कि सभी जागीरदार मनसबदार होते थे। सी में कह रहा है कि इसका उद्देश्य साम्राज्य विस्तार था, और डी में कह रहा है यहां पर कि इसकी जानकारी हमें अकबरनामा से मिलती है। तो चार विकल्प हैं, अब हम चारों विकल्पों पे यहां डिस्कस करते हैं। तो देखिए, वो पहला विकल्प में कह रहा है कि जात से सवार अधिक हो सकते थे, बिल्कुल गलत आंसर है। हमेशा ध्यान रखना है, मैंने डिस्कस किया है किसी भी मनसबदार के लिए जात और सवार, देखिए अर्थ तो भाग तो दो होते हैं, लेकिन जात का होना अनिवार्य है, सवार का होना अनिवार्य नहीं है। और ध्यान रखना है, चूंकि सवारों का वेतन भी जात के आधार पर दिया जाता था, तो सवार जात से हमेशा या तो कम होंगे या उसके बराबर हो सकते हैं, लेकिन उससे ज्यादा नहीं हो सकते। तो ए विकल्प गलत है। फिर वो कह रहा है कि सभी जागीरदार मनसबदार होते थे, बिल्कुल गलत है। सभी मनसबदार जागीरदार होते थे, क्योंकि मनसबदारों को वेतन जागीर के रूप में दिया जाता था, तो मनसबदारों को जागीरदार कहा जा सकता है, लेकिन सभी जागीरदार मनसबदार नहीं हो सकते। कुछ जागीरदार हो सकते हैं मनसबदार, चूंकि कुछ जागीर इनाम के रूप में दी जाती है, आदि आदि मैं डिस्कस कर चुका हूं, तो यह भी बिल्कुल गलत है। वो तीसरा सी में यहां पर कह रहा है कि इसका जो उद्देश्य था वो साम्राज्य विस्तार करना था। देखिए मैंने अभी डिस्कस किया है कि इसका जो उद्देश्य है एक अच्छी सेना का गठन करना है। अच्छी सेना क्यों बनाई जा रही थी? क्योंकि साम्राज्य विस्तार करना था। तो यहां अच्छी सेना का गठन करना डायरेक्ट न लिखकर इनडायरेक्ट लिखा है, तो यही इसका आंसर ठीक है। फिर डी में कह रहा है कि इसकी जानकारी हमें अकबरनामा से मिलती है। देखिए ये भी गलत है, क्योंकि इसकी जानकारी हमें आईने अकबरी से मिलती है। लेकिन यहाँ एक बात का और ध्यान रखना है, कई बार क्वेश्चन कुछ डायरेक्ट देखते हैं कि बिल्कुल प्रॉपर हमें आंसर मिल जाता है, कई बार ऐसा होता है कि सभी विकल्प सही होते हैं लेकिन उनमें सबसे ज्यादा सही कौन सा है वो छांटना होता है। कई बार क्या होता है कि सभी गलत होते हैं, लेकिन उनमें सबसे गलत कौन सा है वो हमें छांटना होता है। अगर इसमें विकल्प सी ना दिया गया होता तो इसका आंसर डी हो जाता। चूंकि आईने अकबरी अकबर नामा का ही हिस्सा है, तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है वो सी इसका आंसर है। तो इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। Okay, thank you, that's all.